नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। जब से bihar में जातीय आधारित गणना की रिपोर्ट सार्वजनिक किए गए हैं, तब से bihar में राजनीतिक गलियारों में घमासान मचा हुआ है। घमासान जो है अब bihar गठबंधन में भी दिखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां कांग्रेस ने अपनी हिस्सेदारी की मांग कर ली है, तो वहीं वहीं अति पिछड़ा समाज की भी मांग है कि कैबिनेट विस्तार में उनके अति पिछड़ा समाज से भी कैबिनेट में मंत्री रखे जाएं। लेकिन अब इसको लेकर इन तमाम चीजों के बीच में ऐसा लग रहा है कि जैसे नीतीश और लालू प्रसाद यादव फंस चुके हैं। bihar में जब से जातिगत आधारित गणना की रिपोर्ट आई है, तब से एक नया बखेड़ा शुरू होता नजर आ रहा है। पिछड़ी अति पिछड़ी जातियां अपने हिस्से की मांग करने लगे हैं। इस बात की भी मांग शुरू हो गई है कि जिस जाति की जितनी हिस्सेदारी है उतनी हिस्सेदारी उन्हें राजनीति में भी दी जाए। महागठबंधन के नेता नारा लगा रहे हैं कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। अब नीतीश कैबिनेट में भी हिस्सेदारी की मांग शुरू हो गई है। महागठबंधन के अंदर ही हिस्सेदारी की मांग शुरू हो गई है। पार्टी की ओर से जातिगत जनगणना के आंकड़ों के हिसाब से मंत्रिमंडल में नेताओं को जगह देने की मांग शुरू हो गई है। कांग्रेस की तरफ से लगातार मंत्रिमंडल विस्तार की बात कही जा रही है। तो राहुल गांधी जब विपक्षी गठबंधन की पहली बैठक के दौरान patna आए थे, तभी मुख्यमंत्री nitishkumar ने यह कहा था कि कांग्रेस के दो लोगों को मंत्रिमंडल विस्तार में जगह दी जाएगी, लेकिन अब तक ऐसा नहीं हो सका है। जाति आधारित गणना की रिपोर्ट भी सार्वजनिक कर दी गई है। अब कांग्रेस के कई प्रवक्ता इस पर हिस्सेदारी की मांग कर रहे हैं। सरकार में उनकी उतनी भागीदारी नहीं है। उन्होंने दावा किया है कि मंत्रिमंडल विस्तार में जिनकी दो और दावेदारी बनती है, उनकी पार्टी की तरफ से एक सवर्ण और एक दलित या पिछड़ी जाति से आने वाले कैंडिडेट को मंत्रिमंडल में शामिल किया जाना चाहिए, ताकि जाति आधारित गणना के अनुसार मंत्रिमंडल में भी भागीदारी के अनुसार हिस्सेदारी हो सके। आपको बता दें कि नीतीश कैबिनेट में कुल इकतीस मंत्री हैं। कैबिनेट में जातिगत आधार पर कुर्मी समाज की भागीदारी छह फीसदी है, तो वहीं आबादी दो फीसदी है। इस तरह कैबिनेट में कोयरी समाज की हिस्सेदारी छह फीसदी है और जाति आधारित गणना के अनुसार चार फीसदी उनकी आबादी है। ऐसे में इन दोनों जातियों की हिस्सेदारी और भागीदारी से ज्यादा है, जबकि संवर्ण जातियों का प्रतिनिधित्व आबादी के हिसाब से कम है। bihar की यादवों की आबादी चौदह फीसदी है, लेकिन मंत्रिमंडल में मौजूदगी छब्बीस फीसदी है। वहीं मुस्लिमों की बात करें तो उनकी संख्या लगभग आबादी के अनुसार ही है। सबसे कम संख्या अति पिछड़ा वर्ग की है, उनकी आबादी bihar में छत्तीस फीसदी है, लेकिन मंत्रिमंडल में जगह सिर्फ बारह फीसदी ही है। देख सकते हैं किस तरीके से नीतीश और लालू फंसते नजर आ रहे हैं। जब से उन्होंने जातीय आधारित आंकड़े सार्वजनिक किए हैं, तब से लगातार अब महागठबंधन में भी ये मांग उठने लगी है और कांग्रेस और अति पिछड़ा समाज की ओर से ये मांग उठ रही है कि अब उनके लोगों को भी मंत्रिमंडल विस्तार में मंत्री बनने का मौका दिया जाए। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.